Hello my dear friend, my family, hope you all are very fine and enjoying your life. Welcome to my channel TheSunTarot7777. So आज का जो हमारा टॉपिक है वो ये है कि आपके जो पार्टनर हैं, आपके जो क्रश हैं, आपके जो सीक्रेट एडमायरर हैं या फिर आपके futurespouse आपको क्या love letter देना चाहते हैं, क्या प्यार का पैगाम देना चाहते हैं, वो मैं आपको बताने वाली हूँ। ठीक है, तो आप किसी के लिए भी देख सकते हो और डिटेल में मैं आपको बताने की कोशिश करूँगी कि वो आपसे क्या कहना चाहते हैं। ठीक है, तो अगर आप लोग इस रीडिंग को कभी भी देखते हो ना तो ये टाइमलेस रीडिंग होगी, जेंडरलेस रीडिंग होगी और मेल फीमेल सभी लोग देख सकते हैं। ठीक है, और जब भी आपके सामने आएगी उस वक्त की मैसेज होगी। ठीक है, बहुत सारी इन्फॉर्मेशन आपको देकर जाएगी। और अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। पर्सनल रीडिंग के लिए कांटेक्ट कर सकते हो मेरे Gmail और इंस्टा आईडी के थ्रू, जो कि मैंने आपको स्क्रीन पे शो कर दिया है। ठीक है, तो चलिए देखते हैं कि क्या आपके पर्सन आपको प्यार का पैगाम देना चाहते हैं, क्या है इनका love letter. Please God give me accurate message for my dear viewers. Oh my god, it's great. यहाँ पे बहुत ब्यूटीफुल कार्ड आया है। ठीक है, मैं फोर कार्ड्स और लूँगी। चलिए फोर कार्ड हो गया है। And bottom of the deck है यहाँ पे अबंडेंस का कार्ड है। ठीक है, देखिए यहाँ पे आपके पर्सन फर्स्ट ऑफ ऑल ऐसा दिखाई दे रहा है कि पर्सन आपको सच में बहुत ज़्यादा मिस कर रहे हैं। ठीक है, यहाँ पे ये बहुत ज़्यादा तड़प रहे हैं आपके बिना, ये चीज़ मैं नोटिस कर पा रही हूँ। ठीक है, बहुत ज़्यादा आपका ख्याल है। ठीक है, कुछ भी कर रहे हैं, कोई भी काम भी कर रहे हैं ना, तो उस चीज़ में मन नहीं लग रहा है, या फिर कुछ कर भी रहे हैं मन भी लग रहा है ना, तो आपका ख्याल आ रहा है। ठीक है, कुछ लोगों का नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन यहाँ दिखाई दे रहा है और आपको ऐसा लगता है कि आपके पर्सन की तरफ से थर्ड पार्टी सिचुएशन है, पर ऐसा कुछ नहीं है। यहाँ तो सिर्फ और सिर्फ आपके पर्सन आपके ख्याल में डूबे हैं। ठीक है, हो सकता है कि आपके सीक्रेट एडमायरर हो, आपके क्रश हो, जो भी है, यहाँ पे ऐसा दिखाई दे रहा है कि आपके जो पर्सन है वो आपको लेकर बहुत ज़्यादा पैशनेट फील करते हैं। ठीक है, और साथ साथ ये जो पर्सन है आपको बहुत ज़्यादा स्टॉक भी करते हैं, हमेशा देखते रहते हैं। ठीक है, ऐसा दिखाई दे रहा है कि दिलो दिमाग पे आप छाए हुए हो। ठीक है, ये आपको पाना चाहते हैं, आपके साथ टाइम स्पेंड करना चाहते हैं। इवन यहाँ दिखाई दे रहा है ये जो पर्सन है ना, आपसे शादी भी करना चाहते हैं। तो इनका ये कहना है कि मैं तुमसे शादी करना चाहता हूँ, करना चाहती हूँ, आप अपने जेंडर के अकॉर्डिंग कर लेना। और ये कहना चाहते हैं कि मैं तुमसे मुलाकात करना चाहता हूँ। ठीक है, एक बार मैं तुमसे मिलके अपने दिल की बातों को रखना चाहता हूँ तुम्हारे सामने। तो ये सारे मैसेजेस आपके पर्सन आपसे कहना चाहते हैं। ठीक है, यहाँ पे एक चीज़ और कहना चाहते हैं कि तुम्हारी हेयर जो है वो काफ़ी ब्यूटीफुल है और तुम जब अपने हेयर पे फ्लावर्स वगैरह लगाती हो तो काफ़ी ब्यूटीफुल लगती हो। ठीक है, यहाँ पे आपके पर्सन आपको कुछ गिफ्ट्स वगैरह भी करना चाहते हैं। ठीक है, लाइक कुछ हार्ट टाइप का, हार्ट शेप का एंटिक पीस जो है कुछ आपके लिए ख़रीद कर रखे हो, यहाँ पे ऐसा दिखाई दे रहा है कि वो आपको देना चाह रहे हैं।
उसके बाद यहाँ पे ये भी दिखाई दे रहा है कि ये जो पर्सन है आपको अपने फेवरेट प्लेस पे ले जाना चाहते हैं, वहाँ मून लाइट में आपके साथ टाइम स्पेंड करना चाहते हैं, कैंडल लाइट डिनर करना चाहते हैं। तो इनके बहुत सारे ड्रीम्स इस एक कार्ड के थ्रू दिखाई दे रहा है कि ये आपको कहना चाह रहे हैं, ठीक है, वो आपके साथ सारे ड्रीम्स पूरा करना चाह रहे हैं। देखिए ये जो पर्सन होंगे ना, आपके जो पार्टनर है या फिर जिसके लिए भी आप देख रहे हो, ऐसा दिखाई दे रहा है कि वो बहुत ज़्यादा क्रिएटिव होंगे, ठीक है, और कुछ क्रिएटिव करने का सोच रहे हैं। इनके मन में जो है ना बहुत कुछ यूनिक इनक्रेडिबल चल रहा है, ठीक है। ये आपके साथ अपनी पूरी ज़िंदगी बिताना चाहते हैं, आपके लाइफ को कलरफुल बनाना चाहते हैं। इस तरह के मैसेजेस, लव लेटर ये पर्सन आपके सामने रख रहे हैं, ठीक है। ऐसा भी दिखाई दे रहा है कि आपके साथ डांसिंग करना चाहते हैं, ठीक है, आपके लिए गाना लिखना चाहते हैं। मुझे तो ऐसा लग रहा है कि ये आपके प्यार में पड़ के एक शायर भी बन चुके हैं और ये आपके लिए कुछ लिखते हैं, ठीक है। हो सकता है ये जो पर्सन है बहुत ज़्यादा एक्सप्रेस नहीं करते हैं अपने फीलिंग्स को आपके सामने, लेकिन ये है बात ये है कि ये पर्सन जो है सच में बहुत ज़्यादा आपके लिए फील करते हैं, ठीक है। मुझे ऐसा लग रहा है कि ये जो पर्सन है ना, कहीं ना कहीं आपके लिए, अपने फ्यूचर के लिए आपके साथ ऐसा दिखाई दे रहा है, उसके लिए बहुत ज़्यादा मेहनत कर रहे हैं, ठीक है। उस चीज़ को, उस रिलेशन को अबंडेंट बनाना चाहते हैं। देखिए कहीं ना कहीं ये पर्सन आपको मैरिज के लिए भी प्रपोज करने वाले हैं, ऐसा यहाँ पे दिखाई दे रहा है। इनकी मन की बात है, ये लव लेटर है इनका, लेकिन नहीं कर पा रहे बिकॉज शायद इनके लाइफ में अभी उतना अबंडेंस नहीं है, ठीक है, ताकि एक फैमिली को चला सके। इस वजह से ये भी पीछे हट रहे हैं, लेकिन इनके मन में ये फीलिंग है, ठीक है, कि ये जो पर्सन है आपसे शादी भी करना चाहते हैं, ये आपके सामने वेडिंग प्रपोजल रखना चाहते हैं, रोमांटिक प्रपोजल, ठीक है। यहाँ पे ये चीज़ दिखाई दे रहा है। कुछ लोगों के लिए ये दिखाई दे रहा है कि आपके सीक्रेट एडमायरर हैं या आपके क्रश हैं। हो सकता है कुछ दिनों के बाद ये जो पर्सन है आपको आपके सामने रोमांटिक प्रपोजल रखेंगे रिलेशनशिप के लिए, ठीक है। दूसरी बात यहाँ ये दिखाई दे रहा है, ये जो पर्सन है इस रिलेशनशिप को काफ़ी हायर लेवल पर लेकर जाना चाहते हैं। टू इन फ्लेम कनेक्शन भी बहुत ज़्यादा दिखाई दे रहा है, तो बहुत ज़्यादा पैशनेट फील करना, आपके साथ क्रिएटिव काम करना, कुछ एडवेंचरस करना चाहते हैं, ठीक है। मतलब इस रिलेशनशिप को ये बोरिंग बनाकर नहीं रखना चाहते, ये आपसे कहना चाह रहे हैं आपके पार्टनर, करंट पार्टनर, आपके futurespouse या फिर आपके क्रश हो गए या सीक्रेट एडमायरर, ठीक है। और ऐसा दिखाई दे रहा है कि ये जो आपका रिलेशन है इस पर्सन के साथ बोरिंग रहेगा भी नहीं, बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होगा, क्योंकि जो पर्सन है बहुत ज़्यादा एडवेंचरस टाइप दिखाई दे रहे हैं और ये जो पर्सन है बहुत ज़्यादा कुछ डिफरेंट सोच रहे हैं, ठीक है। शायद इस बार ये पर्सन आपको इम्प्रेस कर जाएंगे, ये चीज़ दिखाई दे रही है, ठीक है। एक चीज़ मैं आपको बताऊंगी, यहाँ पे आप देख रहे हो कपल है, यहाँ भी आप कार्ड में देख रहे थे कि एक कपल है, ठीक है।
देन यहाँ पे भी आप कार्ड में देख रहे हो कपल है, तो मुझे ऐसा लग रहा है कि जिसके लिए भी आप देख रहे हो ये, अ, love letter सुन रहे हो, मुझे ऐसा लग रहा है कि वो जो पर्सन है आपसे सच में काफ़ी ज़्यादा प्यार करते हैं और उनके साथ आपका एक स्पिरिचुअल कनेक्शन है, ठीक है। उनके साथ आपका क्या है, स्पिरिचुअल लव है, प्योर लव है एंड शादी होने के चांसेस बहुत ज़्यादा दिखाई दे रहे हैं उस पर्सन के साथ, ठीक है। ट्विन फ्लेम कनेक्शन यहाँ पे 60% लोगों के लिए दिखाई दे रहा है अब तक जितने कार्ड्स आए हैं उसके थ्रू। देखिए यहाँ पे ये जो पर्सन है आपको ट्रू कमिटमेंट देना चाहते हैं। कुछ ऐसा फैमिली इशू हो सकता है या फिर आप इन पे बहुत ज़्यादा डाउट करते हो, ये भी हो सकता है। लेकिन आपको मैं ये बताना चाहूँगी कि जो पर्सन है ये बिल्कुल भी आप पे डाउट नहीं करते हैं, ये ट्रस्ट बनाकर रखना चाहते हैं। ये ऐसा कहना चाह रहे हैं कि मैं तुम्हें एक बहुत ज़्यादा पीसफुल हारमोनियस रिलेशनशिप देना चाहता हूँ, मैं तुम्हें एक बहुत ब्यूटीफुल पीसफुल हारमोनियस रिलेशनशिप देना चाहती हूँ। देखिए कमिटमेंट देने के लिए ये पर्सन तैयार है, ऐसा यहाँ पे भी दिखाई दे रहा है, ठीक है। ये पर्सन जो है कुछ स्टेप लेने वाले हैं, ठीक है। इस love letter वीडियोस के थ्रू ये भी दिखाई दे रहा है कि आगे आने वाले टाइम में हो सकता है 3-4 दिनों के अंदर ये कोई बहुत बड़ा स्टेप लेंगे, ठीक है। और काफ़ी सॉलिड, ठीक है, काफ़ी सॉलिड कमिटमेंट देते हुए ये पर्सन यहाँ पे दिखाई पड़ रहे हैं। देखिए आप दोनों की स्पिरिचुअल मैच्योरिटी हो रही है। मुझे ऐसा लग रहा है कि शायद ये पर्सन कभी पहले किसी के साथ रिलेशनशिप में रहे होंगे, ठीक है, आप भी रहे होंगे, लेकिन आपके पर्सन ऐसा कहना चाहते हैं आपसे कि जब से मैं तुम्हारे साथ रिलेशनशिप में आया हूँ या फिर जब से मैं तुम्हारे साथ रिलेशनशिप में आई हूँ, मुझे काफ़ी ज़्यादा स्पिरिचुअल थिंग्स होते हुए मैं देख पाई हूँ, ठीक है। बहुत सारे स्पिरिचुअल थिंग्स होते हुए मैं देख पाया हूँ, अपने अंदर स्पिरिचुअल चेंजेस, स्पिरिचुअल ट्रांसफॉर्मेशन मैंने देखा है तुम्हारे वजह से, ठीक है। तो कहीं ना कहीं तुम एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रही हो, बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहे हो एक एंजल की तरह मेरे लाइफ में, ठीक है। तुम्हारे आने की वजह से एक बहुत बड़ा स्पिरिचुअल ट्रांसफॉर्मेशन मेरे लाइफ में हुआ है। ऐसा दिखाई दे रहा है कि आपके जो पर्सन है ना, वो शायद आपको बताए नहीं है कि क्या-क्या चेंजेस हुए हैं आपके आने की वजह से, लेकिन हाँ यहाँ पे ये चीज़ क्लियर है कि आपके आने की वजह से इनके लाइफ में बहुत ज़्यादा चेंजेस हुए हैं। स्पेशली करियर में भी हो सकता है बहुत ज़्यादा आपने इनको मोटिवेट किया है, इंस्पायर किया है। तो मुझे ऐसा लग रहा था कि पहले ये बहुत नीचे थे, ठीक है, लो लेवल पे, अब बहुत ज़्यादा मेहनत करके आगे बढ़ रहे हैं और ऐसा ये चाहते हैं ना कि वो आपको कमिटमेंट दें और आपके साथ आगे बढ़े लाइफ में, ठीक है, अपने करियर में आगे बढ़ते चले जाए। तो ये चीज़ यहाँ दिखाई दे रहा है और कहीं ना कहीं ये पर्सन आपको बहुत ज़्यादा मैनिफेस्ट भी करते हैं और मैनिफेस्टेशन से ये पर्सन आपको डेफिनेटली पालेंगे, यहाँ पे ये चीज़ दिखाई दे रहा है। और अगर आप मैनिफेस्ट कर रहे हो तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा चांसेस है कि आप दोनों एक दूसरे के करीब आ रहे हो, ये चीज़ तो क्लियर है।
कि शायद इस पर्सन ने बहुत ज़्यादा मिरेकल्स या मैजिकल चेंजेस देखे हैं अपने लाइफ में आपके आने की वजह से, ठीक है। यहाँ पे एक चीज़ है कि आपके पर्सन चाहते हैं कि आप इनको माफ़ कर दो, ठीक है, इनकी गलतियों को मतलब उन पे पर्दा डाल दो या फिर माफ़ कर दो, क्योंकि ये चाहते हैं एक नई शुरुआत करना आपके साथ, ठीक है। यहाँ पे फॉरगिवनेस का कार्ड यहाँ पे ये बता रहा है कि इन्होंने आज तक अपने लाइफ में जितनी भी गलतियाँ की, इस रिलेशनशिप में रहकर जितनी भी गलतियाँ की हैं, ये चाह रहे हैं कि उस चीज़ पे आप माफ़ी दो और एक नई शुरुआत करो इनके साथ, ठीक है। तो यहाँ पे ये चीज़ दिखाई दे रहा है कि इनको बहुत ज़्यादा अपनी गलतियों का क्या हो गया है, पश्चाताप हो गया है, ये बहुत ज़्यादा रिग्रेट फील कर रहे हैं। ये चाहते हैं आपके साथ एक नई शुरुआत करना। हो सकता है ये आपके लिए कुछ बहुत प्यारा सा टेडी वगैरह खरीद कर रखे हो, या आपको गिफ्ट करना चाहते हैं, या फिर जब आप मिलोगे तो ये आपको गिफ्ट करेंगे, ठीक है। एक चीज़ मैं यहाँ पे देख रही हूँ कि आपके जो पर्सन है वो आपसे वीडियो कॉल पे बात करना चाहते हैं एंड ऐसा दिखाई दे रहा है कि वहाँ जब आपको दिखेंगे वीडियो कॉल पे तो ये पर्सन आपके सामने हाथ जोड़कर माफ़ी मांगेंगे। तो काफ़ी अलग तरीके से ये पर्सन आपसे माफ़ी मांगते हुए भी दिखाई पड़ रहे हैं, ठीक है। ऐसा दिखाई दे रहा है कि ये पर्सन जो है बहुत ज़्यादा दुख में भी है, तकलीफ़ में भी है, थोड़ा एंजाइटी डिप्रेशन दिखाई दे रहा है, लेकिन कहीं ना कहीं थोड़े पॉजिटिव भी हैं, क्योंकि इनको ऐसा लगता है कि आप जो है इनसे सच में प्यार करते हो, ठीक है। और इनको जो है अगर कोई भी गलतियों की वजह से आप दुखी हो, परेशान हो, स्टिल आप जो है प्यार कर रहे हो। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि आपके जो पर्सन ऐसा फील करते हैं कि आप इनको माफ़ कर दोगे, ठीक है, इसलिए ये पर्सन आपसे पूरे दिल से माफ़ी मांग रहे हैं। ये भी एक love letter यहाँ पे दिखाई पड़ रहा है। देन यहाँ पे कार्ड है, ये पर्सन चाहते हैं कि आप इनको मनाओ। कुछ लोगों के लिए जिनका नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन है, हो सकता है कि आपने इनको बहुत कुछ बोल दिया है, तो ये चाहते हैं कि आप इनकी सिचुएशन को समझो। कभी आप दोनों के बीच में झगड़ा होता है या फिर आपके पर्सन जो है आपको टाइम नहीं दे पाते, तो ये चाहते हैं कि आप इनके कंडीशन प्रॉब्लम्स को समझो, ठीक है, थोड़े एम्पैथेटिक बनो और थोड़े अंडरस्टैंडिंग आपके अंदर आए, ठीक है, ये चाहते हैं आपके पर्सन। ऑलराइट, तभी तो आप लोगों का रिलेशनशिप आगे चलेगा ना। देन यहाँ पे मैनिफेस्टेशन का कार्ड है। सो यहाँ पे बहुत ब्यूटीफुल कार्ड आया है। इसके थ्रू ऐसा दिखाई दे रहा है कि आपके जो पर्सन है दिन रात आपको मैनिफेस्ट कर रहे हैं, बहुत सारे टेक्निक्स के साथ ये पर्सन आपको मैनिफेस्ट कर रहे हैं, ये चीज़ मैं देख पा रही हूँ और इस वजह से आप इस वीडियो को यहाँ पे देख पा रहे हो, ठीक है, कि हाँ आपके पर्सन मैनिफेस्ट कर रहे हैं और आप लोग काफ़ी जल्दी क्या होने वाले हो, मिलने वाले हो, करीब आने वाले हो, ठीक है। इन्होंने अपने चक्र को भी बहुत ज़्यादा हील किया है। इनके अंदर मैं देख पा रही हूँ कि काफ़ी जल्दी इनर पीस आने वाला है और ऐसा दिखाई दे रहा है जब ये पर्सन पॉजिटिव होंगे, आप पॉजिटिव होगे, तो दोनों का क्या होगा, रिलेशनशिप अच्छा होगा और दोनों के रिलेशनशिप में क्या होगी, इनर पीस आएगी, ठीक है। तो ऐसा दिखाई दे रहा है कि आपके पर्सन जो है आपके तरफ इनर पीस, शांति लेकर आ रहे हैं। जो भी प्रॉब्लम्स है, जो भी बाउंड्रीज है, वो कहना चाहते हैं कि मैं सारे बाउंड्रीज को तोड़ दूंगा, ठीक है, और मैं तुम्हारी तरफ बढ़ रहा हूँ। यिन यांग, आपके पर्सन ऐसा कहना चाहते हैं ना कि अगर मेरे में कोई कमी है तो वो तुम मुझे बताओ, ठीक है, या फिर उन सारे कमी को तुम पूरा करो, और तुम्हारे अंदर कोई प्रॉब्लम है, कमी है, तो वो सारे कमी को मैं पूरा करूँगा, ठीक है। तो ये चीज़ यहाँ पे दिखाई दे रहा है। ओके, यहाँ पे ऐसा कहना चाहते हैं आपके पर्सन कि तुम गुस्से में भी बहुत अच्छी लगती हो, तुम गुस्से में भी बहुत अच्छे लगते हो, और जब तुम मुझे मनाती हो तो मुझे बहुत अच्छा फील होता है, सबसे वंडरफुल फीलिंग होता है। तो यिन यांग का कनेक्शन है, बहुत लोगों के लिए ऐसा दिखाई दे रहा है। यहाँ पे 80% दिखाई दे रहा है कि ट्विन फ्लेम कनेक्शन हो सकता है, ठीक है। आपके जो पर्सन है वो बहुत ज़्यादा ट्रू इंटेंशन है उनका, ठीक है, प्योर इंटेंशन है और पास्ट का कनेक्शन है। ये पर्सन आपको कुछ सॉन्ग्स भी डेडिकेट करना चाहते हैं, ये चीज़ भी यहाँ पे दिखाई दे रहा है, ठीक है। काफ़ी रोमांटिक सॉन्ग्स आपके लिए सुन रहे हैं, ये चीज़ मैं देख पा रही हूँ। शायद आपने इस पर्सन को बहुत सारे अच्छे अच्छे सॉन्ग्स डेडिकेट किए होंगे, जब आप लोगों की अच्छे से बातें होती रहती होंगी तो वो सारे सॉन्ग्स सुनकर आपको याद कर रहे हैं। कुछ लोगों के लिए तो ऐसा दिखाई दे रहा है कि आपके पर्सन जो है बहुत ज़्यादा सिगरेट वगैरह या वाइन पी रहे हैं, ठीक है, बहुत ज़्यादा परेशान है, आपको याद कर रहे हैं, ठीक है। और ऐसा कहना चाहते हैं कि जब तक तुम वापस लौट के नहीं आओगे तब तक मैं इसी तरह रहूँगा, अपने हेल्थ ख़राब करता रहूँगा। देन यहाँ पे आपके जो पर्सन है, यहाँ पे ऐसा दिखाई दे रहा है कि आपके जो पर्सन है वो काफ़ी ज़्यादा sacred women and sacred man का कार्ड है, मतलब कि काफ़ी ज़्यादा प्योर इंटेंशन है, प्योर है ये पर्सन, इनका सोल जो है वो प्योर है, ठीक है, ये चीज़ दिखाई पड़ रहा है। ओके, देन यहाँ पे आप कार्ड देख सकते हो, ये पर्सन जो है आपके अलावा किसी और को नहीं सोच रहे, सिर्फ और सिर्फ आपका ध्यान लगा रहे हैं, आपके बारे में सोच रहे हैं और काफ़ी ज़्यादा प्योर इंटेंशन मैं देख रही हूँ, ठीक है। अगर आप सोचते हो कि ये पर्सन किसी और को सोचते हैं या फिर इनकी कोई फीमेल फ्रेंड है तो ऐसा कुछ नहीं दिखाई दे रहा है। आप अपने जेंडर के अकॉर्डिंग कर लेना। ये जो पर्सन है सिर्फ और सिर्फ आपको फील करते हैं और ये जो पर्सन है ना, आपके पिक्चर्स देखना, आपको स्टॉक करना, ये तो हमेशा से ही रहा है इनका, ठीक है। तो ये सारे मैसेजेस आ रहे हैं लव लेटर में, और मैं आपको बताऊंगी कि आपके जो पर्सन है वो आपको क्या कहना चाहते हैं। ओके, सो आप लोग बिल्कुल पॉजिटिव रहिए। चैनल पे नए हैं तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, मैं आप लोगों के लिए हमेशा ऐसे वीडियोस ले आऊँगी। सबसे पहले यहाँ पे आपके पर्सन कहना चाहते हैं यू गिव अमेजिंग हग्स, ठीक है, मतलब ऐसा चाहते हैं, फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ ऐसा दिखाई दे रहा है कि जो पर्सन है ना आपको अपने गले से लगाना चाहते हैं, ठीक है, या फिर आपने कभी इन्हें गले लगाया है तो बहुत ज़्यादा ये सारी चीज़ें मिस कर रहे हैं आपके पर्सन। ओके, यहाँ पे आपके पर्सन ये कहना चाहते हैं कि आप जो है इन्हें अच्छे तरीके से जानते हो, ठीक है, इन मतलब ये ज-, जितना अपने आप को नहीं जानते उतना आप जानते हो, इसलिए चाहते हैं कि एक बार माफ़ कर दो आप, ठीक है, और लाइफ में आगे बढ़ो, इस रिलेशनशिप को आगे कैरी ऑन करना चाहते हैं आपके person. Your dreams are my dreams, मतलब ये चाहते हैं ना कि जो भी तुम्हारे सपने हैं उसमें मैं साथ निभाऊं, वो सारी चीज़ें मैं करूं, ठीक है, आपका ड्रीम्स को मैं अपना ड्रीम्स मानकर वो सारी चीज़ों पे वर्कआउट करना चाहता हूँ।
You never give up on me when I am at my worst. आपके पर्सन ऐसा कहना चाहते हैं कि जब भी मेरा बुरा हालत या बुरा सिचुएशन रहता था कि तुमने कभी गिव अप नहीं किया, तो इस टाइम भी गिव अप नहीं करो, बस सपोर्ट दो, सपोर्ट करो, मैं तुम्हें बहुत अच्छी ज़िंदगी दूंगा, मैं तुम्हें बहुत अच्छी, बहुत अच्छा लाइफ दूंगा, ठीक है। Okay, I miss you even you are in the next room, ठीक है। आपके पर्सन ऐसा कहना चाहते हैं कि जब तुम दूसरे रूम में भी रहो तब भी मैं तुम्हें बहुत ज़्यादा मिस करता हूँ, और तुमने तो मुझे कई दिनों से मुझसे अच्छे से बात नहीं की, ठीक है। तो यहाँ पे ऐसा कहना चाहते हैं जब तुम एक दिन भी बात नहीं करती हो तो ऐसा लगता है कि एक साल बीत गए हैं। तो ये पर्सन ऐसा कहना चाहते हैं कि प्लीज़ वापस से लौट के आ जाओ, ठीक है, मुझे वो वंडर फीलिंग, वंडरफुल फीलिंग फिर से वापस से अपने लाइफ में चाहिए, ठीक है। और ये भी कहना चाहते हैं touching you is the most wonderful feeling ever, ठीक है। तुम्हें छूना, तुम्हारा हाथ पकड़ना, ये दुनिया का, मेरे लाइफ का सबसे वंडरफुल फीलिंग है, ठीक है, ये कहना चाहते हैं आपके person. You are the light in my life. यहाँ पे आपके पर्सन ये कहना चाहते हैं कि अगर तुम मेरी ज़िंदगी में हो तो मैं पूरी तरह कंप्लीट हूँ, अगर तुम नहीं हो तो मैं इनकम्प्लीट हूँ और ना ही मेरे लाइफ में रोशनी है, ना ही मेरे लाइट, लाइफ में लाइट है, ठीक है। इस तरह की MISSAGES हैं। देन क्या इन्फॉर्मेशन है, you bring a smile to my face every morning. जब भी मैं तुम्हारे इस MISSAGES को सुबह सुबह पढ़ता हूँ तो मुझे बहुत अच्छा लगता है, मेरे चेहरे पे ऑटोमेटिकली स्माइल आ जाती है, ठीक है। देन यहाँ इन्फॉर्मेशन है आपके पर्सन की तरफ से, I trust you with my life and heart. देखिए यहाँ पे आपके जो पर्सन है वो चाहते हैं कि आप दोनों के बीच में एक रिलेशनशिप, ट्रस्ट वर्दी रिलेशनशिप बने, ठीक है। आप इन पे शक ना करो और ये पर्सन आप पे बहुत ज़्यादा ट्रस्ट करते हैं, ठीक है। देन यहाँ पे इंफॉर्मेशन है, ओके मैं थ्री कार्ड्स और ले लेती हूँ। We are perfect match and एक लास्ट वन है। ऑलराइट, यहाँ पे कहना चाहते हैं आपके person, if I had a choice of being with anyone in the world I would still choose you, ठीक है। आपके पर्सन जो है ये कहना चाहते हैं कि अगर मुझे कोई ऑप्शन दे या चॉइस दे करने को कि मुझे किसके साथ रहना है, बस एक, तो वह मैं तुम्हें चूज़ करूँगा या तुम्हें चूज़ करूँगी। तो इस तरीके से आपके पर्सन आपको इन्फॉर्मेशन देना चाहते हैं, you have passion in all that you do, ठीक है। आपके पर्सन यहाँ पे आपके बारे में तारीफ़ें कर रहे हैं कि तुम कोई भी काम काफ़ी पैशनेटली, काफ़ी प्यार से करती हो, ठीक है। मेरे लिए कुछ अगर बनाकर खिलाती भी हो तो उसमें काफ़ी ज़्यादा प्यार होता है, ठीक है। और आपके पर्सन क्या इन्फॉर्मेशन देना चाहते हैं, क्या है love letter इनका? यहाँ पे है you care and comfort me when I am in bad mood. तुम हमेशा मेरी, अ, हमेशा मेरा ख्याल रखती हो जब मैं बैड मूड में रहती हूँ या रहता हूँ, ठीक है। और काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल मैं तुम्हारे साथ फील करता हूँ, ठीक है। इतना कंफर्टेबल मैंने कभी किसी के साथ फील नहीं किया। You turn me on so quickly, okay.
देन यहाँ पे है love letter, you make my fears melt away. ठीक है, कहीं ना कहीं ऐसा दिखाई दे रहा है कि इस पर्सन के साथ आप रहते हो तो इनके सारे डर ख़त्म हो जाते हैं। और अभी शायद कुछ लोग नो कांटेक्ट में है, इस वजह से ये पर्सन काफ़ी ज़्यादा घबरा रहे हैं कि कहीं आप इनकी लाइफ से चले गए तो उनका क्या होगा। ठीक है, when I am with you, you and I can be myself. Okay okay, यहाँ पे कुछ MISSAGES हैं जैसे कि I feel at ease when I am with you. Okay, देखिए यहाँ पे आपके पर्सन ऐसा कहना चाहते हैं कि जब भी मैं दुखी रहता हूँ, रोना रोना चाहता हूँ या रोना चाहती हूँ, तो तुम्हारा जो कंधा है वो हमेशा मेरे पास, मेरे बगल में होता है। ठीक है, तो इस तरह का सपोर्ट जो है आप अपने पर्सन को करते हो या फिर ये सारी चीज़ें ये पर्सन आपसे चाहते हैं। ठीक है, अगर ऐसा कुछ नहीं हुआ है तो ठीक है। You always take the pain away. मेरे जितने भी लाइफ के प्रॉब्लम्स है, दुख है, दर्द है, मुझे पता है कि तुम बताते नहीं, एक्सप्लेन नहीं करते, लेकिन सारे दुख और दर्द वो तुम अपने ऊपर ले लेती हो। ठीक है, दो कार्ड्स मैं और लेती हूँ उसके through. We lose track of time when we are together. ठीक है, यहाँ पे कहना चाहते हैं टाइम का पता ही नहीं चलता है जब हम बातें करते हैं। ठीक है, यहाँ पे ये चीज़ कहना चाहते हैं आपके पर्सन। एंड क्या है इन्फॉर्मेशन, love letter है आपका, your voice resonates deeply in my soul and bottom of the deck है I feel comfortable in your arms. ठीक है, ये पर्सन जो है ना पूरे के पूरी तरह आपके साथ ही कंफर्टेबल फील करते हैं। हो सकता है कि इतना कंफर्टेबल ये अपने घर वालों के साथ भी नहीं फील करते हैं, या फिर इन्होंने बहुत सारी ऐसी बातें शेयर की हैं जो कि अपने पेरेंट्स या फिर अपने सिबलिंग्स के साथ भी शेयर नहीं की होगी। तो ये सारे इन्फॉर्मेशन आ रहे हैं। मैं कुछ और बता देती हूँ टैरो के थ्रू कि आपके जो पर्सन है वो क्या love letter आपको देना चाहते हैं। Please God give me accurate message. Okay, यहाँ पे ऐसा दिखाई दे रहा है कि जो पर्सन है शायद अगर आपको टाइम नहीं दिया है पिछले कुछ दिनों में तो हो सकता है ये पर्सन अपने काम पे ध्यान दे रहे थे। ठीक है, कोई थर्ड पार्टी सिचुएशन नहीं है और ऐसा भी दिखाई दे रहा है कि ये पर्सन जो है आपके तरफ ट्रैवल करके मिलने को आ रहे हैं। ठीक है, और क्या इन्फॉर्मेशन है? ओके, यस, यहाँ पे यही सारे कार्ड्स आ रहे हैं। यहाँ पे यही बताया जा रहा है ये जो पर्सन है दो या फिर सिक्स डेज के अंदर आपको MISSAGES करेंगे। ये पर्सन जो है ना, हो सकता है अगर रूड थे तो यहाँ पे ऐसा दिखाई दे रहा है कि इस पर्सन को बहुत ज़्यादा रियलाइज़ हो रहा है आप दोनों के बीच में कोई बहुत बड़ा झगड़ा भी हुआ है। ठीक है, तो वो झगड़ा को ख़त्म करना चाहते हैं और ये जो पर्सन है रूड थे तो अब इनको रियलाइज़ हो रहा है कि जब आपसे दूर हो गए ना तो इनको रियलाइज़ हो रहा है ठीक है, आपके प्यार का कि आप कितना इनसे प्यार करते थे, एक मदर की तरह, एक पेरेंट्स की तरह केयर करते थे, ठीक है। हो सकता है कि आपके पेरेंट्स, आपके जो पार्टनर उनके पेरेंट्स ना हो, तो ये भी इनको दिखाई दे रहा है कि एक आप ही थे जो कि इनको बहुत अच्छे से प्यार करते थे, समझते थे, लेकिन अब आप भी नहीं रहे तो इनको बहुत ज़्यादा रिग्रेट हो रहा है, अफसोस फील हो रहा है और ये पर्सन वापस से आपकी तरफ आना चाहते हैं, ठीक है। ओके, यहाँ पे कार्ड है फोर ऑफ वॉन्ड्स का, ये पर्सन आपसे शादी करना चाहते हैं। मुझे ऐसा लग रहा है कि फोर डेज़ के अंदर ये पर्सन आपके साथ आ, मतलब आपसे बातें होंगी काफ़ी अच्छे क्लियरली तरीके से, ठीक है, और क्लियरिटी आपको देंगे। साथ साथ यहाँ ये दिखाई दे रहा है ये जो पर्सन है ऐसा आपको LOVE LETTER देना चाहते हैं कि मैं तुमसे शादी भी करना चाहता हूँ और तुम्हारे साथ घर बसाना चाहता हूँ, तुम्हारे साथ ऐसे ड्रीम्स देखता हूँ जैसे कि तुम मेरे साथ हो, ठीक है, हम लोग एक साथ कॉफ़ी चाय बनाकर पी रहे हैं, टाइम स्पेंड कर रहे हैं, हम लोग कहीं घूमने को जा रहे हैं, देन यहाँ पे ये आपके साथ बेबीज़ भी देख रहे हैं। तो बहुत सारे इन्होंने सपने देख रखे हैं और इनको बहुत ज़्यादा अफसोस हुआ है, ये भी चीज़ मैं देख पा रही हूँ। अगर आपके पर्सन ने आपके साथ कोई बुरा व्यवहार किया है तो, ठीक है। एक और इन्फॉर्मेशन है यहाँ पे, आपके जो पर्सन है हो सकता है कि कुछ चैरिटी वगैरह भी कर रहे हैं, ठीक है, कुछ अच्छा काम कर रहे हैं ताकि फिर से एक नई शुरुआत हो, जो भी पुरानी चीज़ें हैं वो भूल कर वो आगे बढ़े। आपके जो पर्सन है ना, ऐसा दिखाई दे रहा है कि किसी का बुरा नहीं चाहते। मे भी हो सकता है ये पर्सन जो है कुछ भी किसी को कह देते होंगे, लेकिन इनका वो इंटेंशन नहीं रहता होगा, ठीक है। ये हमेशा अपने भी दुख दर्द में रहने के बावजूद भी ये पर्सन जो है दूसरों की मदद करते हैं, ये इन्फॉर्मेशन यहाँ पे आ रहे हैं। तो यहाँ पे ऐसा दिखाई दे रहा है कि आपके जो पर्सन है अभी बहुत ज़्यादा अकेले सा फील कर रहे हैं, सॉलिट्यूड में है, ठीक है, इनको भी बहुत ज़्यादा तकलीफ़ हुई है और ये जो पर्सन है आपके बिना बिल्कुल अधूरा सा फील करते हैं, ठीक है। जल्द से जल्द ये आपसे बात करना चाहते हैं और अपने दिल की बातों को आपके सामने रखना चाहते हैं, ठीक है। यहाँ पे जो पर्सन है प्यार तो बहुत है लेकिन आपके तरफ एक्शन नहीं ले पा रहे थे, इसलिए क्योंकि आप जो है आपके तरफ से कोई भी एक्शन नहीं देखने की वजह से या फिर आप बहुत ज़्यादा गुस्सा हो, इस वजह से ये पर्सन कोई एक्शन नहीं ले रहे थे, लेकिन अब ये पर्सन आपकी तरफ आएंगे। कहीं ना कहीं मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है कि बहुत सारे लोग नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में है, बहुत आप लोगों के बीच में बड़ा झगड़ा हुआ है, ठीक है। ओके, एट ऑफ पेंटिकल्स। और अगर आपके मन में ये ख्याल है कि आपके पर्सन जो है आपसे दूर हो रहे थे किसी और के वजह से, तो ऐसा कुछ नहीं है, ये अपने काम में बिजी थे और आप दोनों के जो बीच का कनेक्शन है ट्वेंटी परसेंट चांसेस है कि आपके सोलमेट है जिसके साथ अभी हो, जिसके लिए वीडियो देख रहे हो। टू ऑफ कप्स की एनर्जी है, ये पर्सन आपके साथ हमेशा रहेंगे, ज़िंदगी भर रहेंगे और आपको बहुत ज़्यादा सपोर्ट करेंगे, ठीक है। ये चीज़ यहाँ पे दिखाई पड़ रहा है।
यहाँ पे दो कार्ड और है, टेन ऑफ पेंटिकल्स। मुझे ऐसा लग रहा है कि शायद इन्होंने कुछ अच्छा जॉब हासिल किया है, कोई गुड न्यूज़ आपकी तरफ आ रहा है काफ़ी तेज़ी से, ये चीज़ मैं देख पा रही हूँ। और ऐसा लग रहा है जब इनके हाथ में जॉब आ चुका है तो ये आपको शादी के लिए वेडिंग प्रपोजल भी आपके सामने रखने वाले हैं। एट ऑफ सोर्ड्स, ये पर्सन अकेले बहुत ज़्यादा फील कर चुके हैं, अब ये अकेले नहीं रहना चाहते, ठीक है। अब इनको पता चल चुका है कि मुझे क्या फ़ैसला करना है अपनी लाइफ में, इन्होंने फैसला कर लिया है और ये पर्सन जो है आपकी तरफ तेज़ी से दौड़ रहे हैं, ठीक है। आपके पर्सन जो है उनका नेम इनिशियल क्या है मैं आपको बता देती हूँ ताकि आपको क्लियरिटी मिल सके, ठीक है। Please God give me accurate message. सबसे पहले सी है, जेड है, वी है, आर, ए, यहाँ पे है I, D, P. Please God give me accurate message for my dear viewers. क्या हो सकता है name initial? G, K, Y and कुछ लास्ट में लूँगी वहाँ पे, कुछ last. Please God give me accurate message. T, M, E, S and एक लास्ट है वो है आपका यू। तो ये सारे नेम इनिशियल आपके पार्टनर के हो सकते हैं जिसके लिए आप ये रीडिंग, ये लव लेटर देख रहे थे। ओके, सो अगर आप लोग चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। पर्सनल रीडिंग के लिए कांटेक्ट कर सकते हो मेरे Gmail और इंस्टा आईडी के through. So bye bye and take care. अपना ख्याल रखिएगा, अपने पार्टनर का और अपने पूरे फैमिली का भी।